हाई गाईज वेलकम बेक टो मैं चानल मैं हुशु गमार मेने चानल पर फिर से एक आपका स्वाधत है तो आज बहुत अच्छी सी मैं टी लेकर आई हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारे टाइम से यह मैसल आ रहे थी कि हमें कोई ऐसा टी बताये जो हमारी ब्लोटिं को कम करे हमारा instant weight loss हरे क्योंकि यह जो सूजन मला मोटापा होता है स्वैलिं मला मोटापा होता है काफी गंदा होता है यह आपको 15-20 मिन मोटा करते हैं जैसे इन अभी आपने कुछ पहनी है आपको स्वैलिंग चड़ी आपने कुछ भी ऐसा किया या फिर अपर थ्वाइराइ पीसी कब लेना है मोट वीडियो में आगे है तो पूरा वीडियो देखना बिल्कुल भी मन महीं भूलिएगा इस्टी को और आपने लिया तो आधे गंदे के अंदर आप जो पहती जदा हाई है तो असीन अभी है वो 7-8 kg वे फ्लॉस करेंगे और जो 50-60 वाले है वो 4-5 kg मॉज़ाद में बताया है कैसे लेना है इसमें क्या इंडियो रिप्लेस करना है वो सारी चीजह इन वीडियो में आगे है तो फुल वीडियो और बहुत थिहान से देखना पड़ेगा आपको तभी आपको समझ में आएर सारे इंडियो क で21 में आपको बाहर जाने की जुरत मैं आपको नब रातری डायट प्लान पर रोड़ कर दोगी पूरी कोशिषी मैं कोशिछ पर आपने रात्री में अपनापो डाइट प्लान का ध्योत मे 잡िला की अटनेGOं आपनी लूपक को कम करते हैं वीडियो के तरह पाइटे हैं लेकि उससे पहले जिन्मी लोगों देख चैनल को भी तक सब्सक्राइब ने किया है पटा पट से चैनल को सब्सक्राइब करें और एक छोटी सी पर आइकर लगी है उसे प्रेस करना बिल्कुल भी मन बुलिएगा तो छहने चाहँ दे वीडियो के लगे तो प्रेंट्स इस ट्री को बनाने के लिए आपको चाहिए बड़ा कप पानी को डालेंगे बॉयल करेंगे । उसके बाद आपको टेबल इसमें आपको अच्वाइभी दाली है अगर इसकी को आप नवरात्री में लेना चाहते हैं तो आज आएं के जगा जीरा डालेंगे जो नेक्स्ट एग्रिडियन्ट है उसे आप इसकिक करेंगे यह तो आप कच्छी वाली यूज़ करेंगे इसके बाद आपको चाहिए पिंच ओ टर्मली तो बहती थोड़ी से आपको हल्दी चाहिए देखें कुछ लोग नवरात्री में जो है टर्मली पाउडर खाते हैं जैसे मैं अवाल्ड करती हूं तो अगर मैं नवरात्री में स्टी को लूँगी तो मैं जीरा और झंड जो अब फिसके बद दो इंग्रेडियन्ट ही यूज़ करूंकि तो जो मेरा णेक्स इंग्रेडियन्ट है गैलने दो तो धो है क्षे अध्रदॉ तो वन टेबल स्पून आपको इसमें अधरक यूज करनी है तो अब मैं अगर बात करों कि अगर आप नवरात्री में स्टीफ हो तीन आचाते हैं है अगर अफने कोई कपड़ा है पंदर मिर्वाद आप उसक पढ़ेंगे तो तुरंथ होगविन है Because of swelling तो तो इस टी को लिए और ती मुझेब बाडि में ओर्डी में आपको बाइव करते हैं लिए पुछ हम रहे बुर्ड बादी पोचाले इसれる लिए को डिए और फ्रायन आपया रहोता बास है 6-7 kg बजन चला गया है 2-3 kg बजन चला गया है मतलब as per body जो काफी है भी है उनको 6-7 kg तक डिफरेंस दिखेगा जो कम हलके body है उनको 2-3 kg तक डिफरेंस दिखेगा तो इसे मैं 2-3 मट तक पकने देती हूँ ऐसे ही और उसके बाद इसे करते हूँ दन बताती हूँ कि आपको इसे लेना कब है तो एक से दो मिनट हो गया है मेरी टीर रेडी है अब मैं इसे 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 बाद करेगा एक चीज में और आपको बताना चाहूँगे अद्रग जो है वो आपको इसे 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 कर रही हूँ और यकीन मानिए कि जब भी मुझे पार्टी फ़ंक्षन या कहीं भी जाना होता है मैं इस्टी को एक बार पीती हूँ और अपने बोडी में अमेज़ेंग दोती हूँ इस्टी को देखिए अगर रेगुलर बेसस पर आपको स्वैलिंग की प्रॉब्लम है वो चाहे थाइराइट की वज़े से हो आप इस्टी को लीजे स्वैलिंग आपके बोडी पे चड़ेगी ही चड़ेगी नहीं सेकंड चीज जब भी आपको ब्लोटिंग की प्रॉब्लम हो जब भी आपको लगे कि आपका बोडी स्वैल हो गया है फटाग से यह चाय पीजे और बनाइए और पी लिजे इत्ती ही गरम पीनी है यानि कि जस चाय आपको पीनी है अज़ नहीं है कि आप इसे ठेंडा करके एक बार में पी लो इतनी ही गरम आपको पीनी है थार्ट चीज जैसे कि आपको जैसे मैंने बताया पर्टी फंक्शन में जब जाना है तब आप पीजे लग रेगुलर बेसेस पे लिजे खाली पेट अगर जाना है तब एंड थार्ड चीज आप इसे एजा नाइट ड्रिंक भी यूज कर सकते हैं और उसका अमेजिंग फर्क देखेगा आपको बार ट्राइ करिएगा और मेरे साथ रिव्यू जरूर शेयर करिएगा तो फ्रेंट्स देखा कैसे लेना है कब लेना है सारा वीडियो में मैंने समझाने की कोशिश की है लेगिन अगर फिर भी मन में कोई डाउट हो मन में कोई आपके कोशन हो मुझे मेल कर सकते हैं सुगम.amid.gmail.com या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलोग और सकते हैं वीडियो के नीचे मैसेज भी कर सकते हैं तो मिलती हूँ बहुत ही जदी नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई